Hello guys, welcome back. Sorry guys कि दो दिन से वीडियो नहीं आ पाया क्योंकि मैं थोड़ा बिज़ी थी, बट मैं ट्राई करूँगी कि मैं अपने वीडियोस को कंटिन्यू रखूँ क्योंकि मैं जानती हूँ कि आप लोग मेरे वीडियोस का वेट करते हो, तो मैं आप लोगों को भी निराश नहीं करना चाहती। But I am very sorry कि कल वीडियो नहीं आ पाया था। चलिए तो गाइस Between Us के नेक्स्ट पार्ट को कंटिन्यू करते हैं। सो गाइस हमें दिखाया जाता है कि जब वहाँ पर नहीं देखता टीम विन को तो वो थोड़ा सैड फील करता है। उसके बाद लॉकर रूम में दिखाया जाता है सभी लोग अपने कपड़े चेंज कर रहे होते हैं। तो यहाँ पर टीम कपड़े चेंज करने के बाद जाने वाला होता है, तभी उसके सामने डीन आकर खड़ा हो जाता है। डीन उससे कहता है कि तुमने आज काफ़ी अच्छे से परफॉर्म किया था, तुम्हारा टाइमिंग भी आज काफ़ी अच्छा था। तो यहाँ पर टीम उसे thanks कहता है। यहाँ पर टीम कुछ पूछना चाहता है डीन से। डीन उसे कहता है बोलो क्या बात है। तो यहाँ पर टीम उससे कहता है एक्चुअली तुम्हारा बाहर वेट कर रहा है पाम, तो I think तुम्हें जाना चाहिए। डीन उसे कहता है ठीक है। डीन वहाँ से चला जाता है। उसके वहाँ से जाने के बाद हम देखते हैं टीम को जो थोड़ा खोया हुआ रहता है। एक्चुअली वो यहाँ पर डीन से पूछना चाहता था विन के बारे में, बट वो नहीं पूछ पाया। यहाँ पर जो होते हैं उसके बाकी फ्रेंड वो लोग कहते हैं चलो हम लोग ड्रिंक करने के लिए चलते हैं सभी। तो यहाँ पर उनसे मना कर देता है टीम और कहता है मुझे घर वापस जाना है, तो वो वहाँ से चला जाता है। यहाँ पर जो बी होता है वो अपने फ्रेंड से कहता है कि कुछ समय तुम यहाँ पर वेट करो, मैं तुम्हें बाद में ज्वाइन करूँगा क्योंकि मुझे भी अपने एक फ्रेंड से मिलना है। तो वो भी लॉकर रूम से बाहर आ जाता है। यहाँ पर उसे इतनी जल्दबाजी में जाते हुए देखकर कहने लगते हैं ए और सी, इसे अपने कौन से फ्रेंड से मिलना है। सो हमें दिखाया जाता है कि भागते दौड़ते हुए बी पहुँच जाता है मिलने के लिए प्रिंस के पास, जो वहाँ पर उसका वेट कर रहा होता है। यहाँ पर वो प्रिंस से कहने लगता है कि मैंने सोचा नहीं था कि तुम आज मेरे कंपटीशन को देखने के लिए आओगे। यहाँ पर प्रिंस उससे कहने लगता है तुमने इनवाइट किया था इसलिए मैं आ गया। तो यहाँ पर उससे कहता है बी, ओ तो तुम इसलिए आए हो, I think तुम्हें नहीं आना चाहिए था, मेरे उस इनवाइट को इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंस देने की ज़रूरत नहीं थी तुम्हें, तुम बेकार में यहाँ पर आ गए। तो ये सुन के थोड़ा अजीब लगता है प्रिंस को। अब प्रिंस उससे कहने लगता है मतलब कि मैं यहाँ पर आया हूँ, इसका मतलब ये है कि तुम्हें अच्छा नहीं लगा, तुमने सिर्फ मुझे वैसे ही बुला लिया था, बट I think मैंने तुम्हारे इनवाइट को ज़्यादा ही सीरियस ले लिया। तो यहाँ पर उससे कहता है बी, अरे नहीं मैं ये नहीं कहना चाहता, मैं ये कहना चाहता हूँ कि तुम बहुत दूर रहते हो और सिर्फ मेरे इनवाइट करने पर तुम मेरे कंपटीशन को देखने के लिए यहाँ पर आ गए, तुम्हारा घर यूनिवर्सिटी से काफ़ी दूर है, I think तुम्हें रेस्ट करना चाहिए था, इतना इंपॉर्टेंट नहीं था तुम्हारा यहाँ आना, और वैसे भी तुम्हें यहाँ पर क्या फ़ायदा हुआ है आकर। तो यहाँ पर उससे कहता है प्रिंस, कुछ चीज़ें हम फ़ायदे के लिए नहीं करते, और वैसे भी मुझे यहाँ पर आकर काफ़ी अच्छा लगा है, मुझे पसंद आया यहाँ पर स्विमिंग करते हुए देखकर। तो यहाँ पर एकदम से उससे कहने लगता है बी, क्या सच में तुम्हें पसंद आया? प्रिंस कहता है हाँ ऑफकोर्स। तो यहाँ पर बी उसके काफ़ी क्लोज आकर कहता है हाँ मुझे भी बहुत पसंद आया कि तुम यहाँ पर आए हो और मुझे बहुत खुशी हो रही है। तो इस वजह से यहाँ पर प्रिंस थोड़ा शाय फील करने लगता है। यहाँ पर प्रिंस फिर बी से कहता है ये लो मैं तुम्हारे लिए सन क्रीम लाया हूँ, तुम इसे यूज़ कर सकते हो, ये तुम्हारी हेल्थ के लिए अच्छा रहेगा। क्या तुमने आज से पहले कभी सन क्रीम को यूज़ किया है? तो यहाँ पर जो बी होता है वो अपनी स्किन के कलर को देखकर कहने लगता है नहीं आज से पहले नहीं किया है, बट मैं अब ज़रूर करूँगा। और प्रिंस उससे कहता है कि इस प्रोडक्ट को मैंने ही लॉन्च किया है, मैं ही इसका एम्बेसडर हूँ, वैसे भी ये प्रोडक्ट काफ़ी अच्छा है। तो यहाँ पर खुश हो जाता है बी। बी यहाँ पर उससे कहता है क्या सच में? बी यहाँ पर उस प्रोडक्ट को यूज़ करने लगता है तो उसे देखकर प्रिंस काफ़ी स्माइल करता है। प्रिंस फिर यहाँ पर बी से कहता है कि अब मुझे जाना होगा तो मैं तुमसे बाद में मिलूंगा। जब वहाँ से जाने लगता है प्रिंस तो बी उसे रोकता है और कहता है यहाँ पर आने के लिए थैंक यू सो मच. पर प्रिंस भी उससे कहने लगता है कि मुझे इनवाइट करने के लिए तुम्हारा थैंक्स, और उसे फिर बाय बोल के वहाँ से चला जाता है। यहाँ पर हम देखते हैं बी को, जो कि इतना हैप्पी होता है कि पागलों की तरह हरकतें कर रहा होता है। इसके बाद बार में बैठे हुए दिखाया जाता है टुल और विन को एक साथ, जहाँ पर टुल हंस रहा होता है और विन से कहता है मुझे विश्वास नहीं होता कि तुम यहाँ पर हो। तो विन उससे कहता है इस तरीके से क्यों बोल रहे हो? टुल उससे कहता है कि पहली बार मैं तुम्हें देख रहा हूँ बार में, क्योंकि तुम तो ये सब चीज़ें पसंद नहीं करते हो। कभी मैंने सोचा नहीं था कि ऐसा दिन भी आएगा, मेरे लिए तो ये एक चमत्कार से कम नहीं है। तभी हम देखते हैं उन्हें यहाँ पर आकर ज्वाइन कर लेता है वॉन भी। वॉन को देख के यहाँ पे थोड़ा अजीब सा बिहेव करने लगता है टुल, और टुल कहता है विन से तुमने बताया नहीं कि तुम्हारा ब्रदर भी आने वाला था। तो यहाँ पर उसे कहता है विन एक्चुअली ये आसपास ही थे सो मैंने इन्हें भी इनवाइट कर लिया। यहाँ पर जो विन होता है वो फिर से टुल और वॉन को एक दूसरे से इंट्रोड्यूस कराने लगता है। तो टुल यहाँ पर कहता है मैं मिल चुका हूँ तुम्हारे ब्रदर से, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर वॉन कहने लगता है विन से कि वैसे तो तुम नाइट इस तरीके से कभी स्पेंड नहीं करते हो, तुम्हारी कोई नाइट के टाइम पे कोई मतलब सोशल एक्टिविटीज़ या फिर कह लो पार्टी वगैरह नहीं होती है, तो तुम आज यहाँ पर बाहर में क्या कर रहे हो, ऐसी कौन सी इंपॉर्टेंट बात है जो तुमने मुझे यहाँ पर बुलाया है। यहाँ पर जो विन होता है वो वॉन से डैड के बारे में पूछने लगता है कि वो कैसे है। तो यहाँ पर वॉन कहता है सब कुछ पहले जैसा ही है, तुम इस बारे में क्यों पूछ रहे हो, क्या डैड ने कहा है कि तुम मुझ पर नजरें रखो? विन कहता है नहीं ऐसी बात नहीं है, बस मुझे आपकी चिंता थी सो मैंने पूछ लिया। यहाँ पर जो विन होता है थोड़ा सैड होता है तो वो काफ़ी ड्रंक कर रहा होता है। उसे देखकर वॉन कहने लगता है तुम ऐसे बिहेव क्यों कर रहे हो, क्या तुम्हारा दिल टूट गया है? तो विन उससे कहता है अभी तो हम कपल्स भी नहीं बने, तो ये कैसे पॉसिबल है, आप कैसे कह सकते हो कि मेरा दिल टूट चुका है? यहाँ पर उसे कहता है वॉन सो इसका मतलब ये है कि लव प्रॉब्लम ही है, कोई प्यार को लेकर दिक्कत है। यहाँ पर कहने लगता है विन मैं नहीं जानता कि ये प्यार है या फिर कुछ और। यहाँ पर उसकी बातों को काफ़ी ध्यान से टुल भी सुन रहा होता है। सो वॉन उससे कहने लगता है तो इस चीज़ के बारे में फाइंड आउट करो ना, फाइंड आउट करो कि ये प्यार है तुम्हारे लिए या फिर नहीं। तो यहाँ पर विन कहने लगता है कि मुझे डर है कि कहीं ये सब कुछ प्यार ही ना हो, क्योंकि मैं सच में अभी प्यार के चक्कर में नहीं पड़ना चाहता, मैं प्यार व्यार को कोई इंपॉर्टेंस नहीं देना चाहता। वॉन उससे कहता है एक्चुअली क्या बात है बताओ तो सही। विन यहाँ पर कहने लगता है कि मुझे डर है कि कहीं ये प्यार ना हो, मैं किसी के लिए फीलिंग्स रखने लगा हूँ, किसी को अपने लिए इम्पोर्टेंट समझने लगा हूँ, पर मुझे इन सब चीज़ों से काफ़ी डर लग रहा है। तो यहाँ पर उसे टुल कहता है इतना ज़्यादा मत सोचो इस बारे में, वॉन यहाँ पर उससे पूछता है कि तुम्हें किस बात का डर है, किस चीज़ से इतना डर रहे हो तुम? तो विन उससे कहता है कि मुझे डर है कि कहीं मैं उससे प्यार ना करने लगूँ, अगर मैं उससे प्यार करने लगा तो एक दिन मैं उसे खो दूंगा। यहाँ पर उससे वॉन कहता है कि तुम्हें ऐसा क्यों लगता है, किस वजह से तुम ऐसा सोच रहे हो? विन उससे कहता है कि मैं उसे खो दूंगा अगर मैं उससे प्यार करूंगा, मैं उसे अपने पास संभाल के नहीं रख पाऊंगा, जैसा कि आज तक जिस भी चीज़ से मैंने प्यार किया है वो मुझसे दूर हो जाती है, इसलिए मुझे काफ़ी डर लग रहा है। विन की ये बातें सुनकर यहाँ पर वॉन और टूल भी उसके लिए काफ़ी वरीड हो जाते हैं। दूसरी तरफ दिखाया जाता है अपने रूम में टीम को। यहाँ पर वो शावर लेने के बाद आता है तो काफ़ी ध्यान से अपने सेलफोन को देखने लगता है। यहाँ पर वो सोच रहा होता है विन के बारे में, सो यहाँ पर वो विन को कॉल ट्राई करता है। विन का फ़ोन रिंग तो करता है लेकिन विन उसके फ़ोन को पिक नहीं करता। तो यहाँ पर सोचने लगता है टीम कि आखिर कहाँ गायब हो गया है विन और कहाँ पर है वो अभी। फिर हमें दिखाया जाता है डीन को वेट करते हुए पाम का। जब वहाँ पर पाम आ जाता है तो वो डीन से कहने लगता है कि तुम्हें इस तरीके से डेली मुझे पिक करने के लिए आने की ज़रूरत नहीं है, तुम्हें वेट करना पड़ता है इतना। तो उससे कहता है डीन इट्स ओके, इसमें मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पर डीन कहने लगता है पाम से, अगर स्विमिंग क्लब के कंपटीशन का रिजल्ट अच्छा हुआ तो मैं सभी टीम मेंबर्स को एक ट्रिप के लिए लेके जाने वाला हूँ, और उस प्लेस का नाम बताता है जिस रिजॉर्ट में वो ले जाने वाला है। तो यहाँ पर ये सुन के काफ़ी हैप्पी हो जाता है पाम और कहता है वाह, वहाँ पर एक्चुअली मैं वहाँ पर कभी नहीं गया हूँ। तो यहाँ पर डीन कहता है ये तो अच्छी बात है क्योंकि मैं चाहता हूँ कि तुम भी हमें ज्वाइन करो, मैं चाहता हूँ कि तुम मेरे साथ चलो। यहाँ पर उससे कहने लगता है पाम क्या सच में मैं तुम्हारे साथ चल सकता हूँ? डीन उससे कहता है हाँ तुम चल सकते हो। तो यहाँ पर पाम उसे कहने लगता है लेकिन मैं तो तुम्हारे क्लब का मेंबर नहीं हूँ ना। तो यहाँ पर उसके क्लोज आके डीन उससे कहता है कि तुम्हें इस बारे में इतना सोचने की ज़रूरत नहीं है, माना कि तुम क्लब के मेंबर नहीं हो लेकिन तुम क्लब के प्रेसिडेंट के बॉयफ्रेंड तो हो। यहाँ पर ये सुन के थोड़ा शर्माने लगता है पाम।
डीन यहाँ पर उसे कहने लगता है।
कहता है चलो चलकर डिनर करते हैं। तो पाम उससे कहता है क्या अभी और डिनर? यहाँ पे वो डबल मीनिंग में लेके जा रहा होता है बात को। तो यहाँ पर डीन उससे कहने लगता है क्यों तुम डिनर करने के अलावा कुछ और खाना चाहते हो क्या? तो पाम शर्माता है और कहता है डीन प्लीज़ ऐसी बातें मत करो। तो यहाँ पर डीन उसे कहता है मैं डिनर की ही बात कर रहा हूँ, चलो चलते हैं। सो वो लोग डिनर करने के लिए जाने लगते हैं साथ में।